जय जगन्नाथ दोस्तों, रथ यात्रा मिलन है, एक यात्रा है, भक्त और भगवान के मिलन की यात्रा। आइए दोस्तों, आपको रथ यात्रा के बारे में कुछ और जानकारी देते हैं। प्रतिवर्ष मनाए जाने वाले रथ यात्रा महोत्सव श्री कृष्ण जी की ही एक अत्यंत मधुर मनोहारी लीला है। Jagannath Rath यात्रा महोत्सव सदियों पुरानी परंपरा है। इस उत्सव का आरंभ होता है स्नान यात्रा से, जब भगवान जगन्नाथ का प्रागट्य होता है। इस दिन भगवान सभी भक्तों के मध्य स्नान करते हैं, अर्थात जलाभिषेक किया जाता है। इसके बाद भगवान पंद्रह दिन अणअवसर में रहते हैं, अर्थात ये उचित समय नहीं रहता भगवान से मिलने का। भगवान बीमार हो जाते हैं और अपने मौसी के घर चले जाते हैं। भगवान रथ यात्रा के दिन पुनः आते हैं और अपने भक्तों को दर्शन देते हैं। आषाढ़ माह के द्वितीय को भगवान मुख्य मंदिर से निकलकर अपनी मौसी गुंडीचा के घर की यात्रा करते हैं। इसकी भी कथा कुछ ऐसी है कि राजा इंद्रद्युम्न महाराज, जिन्होंने जगन्नाथ मंदिर बनवाई और श्री विग्रहों की स्थापना की, उनकी सेवा से भगवान प्रसन्न होते हैं और वर मांगने को बोले। राजा बोले, उन्हें कुछ नहीं चाहिए, बस उनकी सेवा करना चाहते हैं। पर भगवान के बार बार आग्रह करने पर राजा बोले कि अगर आप देना ही चाहते हैं तो मुझे ये वरदान दीजिए कि मेरी कोई संतान ना हो। तब प्रभु के पूछने पर राजा बोले कि आप हम पर प्रसन्न होके दारू ब्रह्म के रूप में प्रकट हुए। दोस्तों, दारू का मतलब होता है काष्ठ या लकड़ी। मेरी संतान होगी तो वो आपको अपनी पैतृक संपत्ति समझेगी और क्या पता किसी और को आपकी पूजा अर्चना करने देगी या नहीं देगी। और मेरी इच्छा है कि आप जगत के नाथ अर्थात भगवान जगन्नाथ बनकर रहे। तब महारानी गुंडीचा संतान न होने की बात सुनकर दुखी हो गई और फिर भगवान माँ गुंडीचा से बोले, आप दुखी मत हो, मैं स्वयं बलभद्र और सुभद्रा आपकी संतान बनकर रहेंगे और मैं ये वचन देता हूँ आपको कि साल में एक बार पूरे नौ दिन आपके पास रहूँगा। आप अपनी संतान संबंधी जो भी इच्छाएं हैं पूरी कर लेना। इसलिए भगवान अपने भाई बलभद्र और सुभद्रा के साथ गुंडीचा महारानी के घर में ठहरते हैं। आषाढ़ शुक्ल पक्ष की पंचमी, जिसे हेरा पंचमी भी कहते हैं, उस दिन माँ लक्ष्मी jagannath भगवान से मिलने गुंडीचा मंदिर आती हैं, परंतु दर्शन न मिलने के कारण क्रोधित होकर रथ का एक भाग को तोड़ देती हैं और वापस मुख्य मंदिर आ जाती हैं। नौवें दिन भगवान जब मुख्य मंदिर आते हैं तो लक्ष्मी माँ अपना क्रोध प्रदर्शित करती है, वो द्वार बंद कर देती हैं। फिर jagannath भगवान लक्ष्मी जी को मनाते हैं और वो द्वादशी के दिन द्वार खोल देती हैं। भगवान अंदर आते हैं। देखा दोस्तों, भगवान भी अपनी पत्नी के गुस्से से कितना डरते हैं। ये Rath यात्रा है, भगवान के दिव्य प्रेम को मंदिर से निकालकर पूरे नगर ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में फैला देती है। भगवान अपनी कृपा हम सब पर बरसाने के लिए वर्ष में एक बार मंदिर से बाहर आते हैं। तो बस इस प्रकार ये मिलन यात्रा है भक्त और भगवान की। Rath यात्रा आपके लिए शुभकारी हो। जय jagannath.